हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ ब्रेड पिज़्ज़ा जो बच्चों को काफ़ी पसंद आता है। आइए बनाते हैं। पहले मैंने ब्रेड पे पिज़्ज़ा सॉस ले लिया है, देख सकते हैं आप। फिर इसे अच्छे से मिला लें। ये देखिए मैंने अच्छे से पिज़्ज़ा सॉस ले लिया इसमें। अब मैं इसे अच्छे से मिला लूँगी दोनों ब्रेड पे, देख सकते हैं। ये पिज़्ज़ा काफ़ी इजी है ब्रेड पिज़्ज़ा बनाना। अब मैंने इसमें चीज़ को कद्दूकस कर लिया है। अगर आप चीज़ को कद्दूकस करके डालेंगे तो बहुत जल्दी मेल्ट हो जाता है और बहुत अच्छे से पक जाता है। ये देखिए मैंने दोनों दोनों में ऐसे मैं कद्दूकस कर लूँगी दोनों ब्रेड में। मैंने यहाँ पे दोनों ब्रेड में अच्छे से चीज़ को कद्दूकस कर लिया है। देखिए अब मैं इसमें ऑर्गेनो ऐड करूँगी। इसमें आप चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं, लेकिन ये मेरे बेटे को दे दूँगी मैं, इसलिए मैंने इसमें चिली फ्लेक्स नहीं डाला है क्योंकि वो तीखा बिल्कुल नहीं खाता। अब मैं इसमें दूसरा ब्रेड इसके ऊपर रख दूँगी। ये देखिए मैंने दूसरे ब्रेड को इसके ऊपर रख दिया है। अब मैं तवे पे बटर ऐड कर दूँगी। यहाँ मैंने तवे पे बटर डाल दिया है। हमारा बटर देखिए पिघल गया है। अब इसे चारों तरफ से अच्छे से मिला लेंगे तवे पे। हाँ, और लो बिल्कुल मीडियम होना चाहिए, बिल्कुल लो फ्लेम बिल्कुल लो होना चाहिए। अब मैं ब्रेड अब तवे पे रख दूँगी और फिर मैं इसे ढक दूँगी। दो दो से तीन मिनट मैं इसे ढक कर पकाऊँगी ताकि हमारा चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जाए। दो मिनट के बाद मैं चेक करूँगी। फिर इसके ऊपर भी मैं बटर डाल दूँगी। बटर डल डालने के बाद मैं इसे पलट दूँगी। ये देखिए मैंने बटर डालने के बाद इसे पलट दिया है। ये देखिए हमारा ब्रेड का कितना अच्छा कलर हो गया है और अच्छे से पक भी गया है। अब फिर मैं इसे भी एक से दो मिनट के लिए ढककर पकाऊंगी। मैं इसे भी ढक दूँगी। अब इसे भी मैं दो मिनट के लिए पकने दूँगी। दो मिनट के बाद देखेंगे हमारा ब्रेड पिज़्ज़ा बनकर रेडी है, देख सकते हैं। और ये बहुत ही जल्दी बनता है। मैंने इसे पाँच मिनट में बनाया है और ये खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है। जब भी आपके बच्चे को पिज़्ज़ा खाने का मन हो तो ब्रेड और चीज़ तो सबके घर में होता है। आप फटाफट से ये वाली रेसिपी बना दें, आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगा। बड़े भी इसे खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, देख सकते हैं आप। ये देखिए इसमें चीज़ कितने अच्छे से मेल्ट हो गया और देखने में कितना अच्छा लग रहा है और खाने में भी उतना ही यम्मी है। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को लाइक करें।